नमस्कार और स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम लोग SAARC के बारे में जानकारी देखेंगे। हम देखेंगे कौन सी कौन सी कंट्रीज उसमें शामिल है, SAARC का इंपॉर्टेंस क्या है, उसकी हिस्ट्री क्या है, उसका करंट स्टेटस क्या है, ये सारी जानकारी हम लोग इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे और बहुत ही आसान लैंग्वेज में मैं आपको ये topic एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो बने रहिए इस वीडियो में। तो ssb के हिसाब से भी एक SAARC का जो topic है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो SAARC, SAARC का फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation. तो यहाँ पे जो रीजनल कोऑपरेशन है उस पर आपको फोकस करना है, क्योंकि ये बोल रहा है बस साउथ एशियन, जो साउथ एशियन रीजन है उसके लिए ये SAARC का ग्रुप बनाया गया है। मतलब ये बस रीजन के लिए फिक्स है, इसलिए उसे रीजनल कोऑपरेशन ग्रुप कहा गया है। तो ये SAARC क्या है? SAARC है रीजनल इंटर गवर्नमेंटल organisation, मतलब जो गवर्नमेंट के बीच में organisation है, जो जियोपॉलिटिकल यूनियन है of states in South Asia, मतलब south asia की जितनी सारी कंट्रीज है जो हम आगे देखेंगे उन कंट्रीज का एक जियोपॉलिटिकल यूनियन है जिसे हम SAARC कहेंगे। तो SAARC में कौन सी कौन सी कंट्रीज शामिल है? तो SAARC में टोटल आठ कंट्रीज शामिल है, ये आंकड़ा आप ध्यान में रखिए। तो कौन सी कौन सी कंट्रीज है वो? Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, भारत, Maldives, Nepal, भारत का बेटा Pakistan, Sri Lanka. तो ये आठ कंट्रीज SAARC का हिस्सा है। ठीक से देखिए, ये SAARC है ना कि शार्क। तो अगर हम SAARC की बात करें तो SAARC में जो दुनिया का तीन परसेंट एरिया है, मतलब पूरी दुनिया में जितनी लैंड है उसका तीन परसेंट एरिया SAARC की कंट्री ऑक्यूपाई करती है, जिसमें से ट्वेंटी परसेंट मतलब पूरे दुनिया का इक्कीस परसेंट पॉपुलेशन इन SAARC नेशंस में आता है। और दुनिया का जो टोटल जीडीपी है या फिर ग्लोबल इकोनॉमी है उसका four point twenty one percent SAARC nation cover करते हैं, मतलब थ्री पॉइंट सिक्सटी सेवन ट्रिलियन जो यूएस डॉलर से इतनी इकोनॉमी या फिर इतनी जीडीपी SAARC नेशन ऑक्यूपाई करते हैं। तो ये जो आंकड़ा है वो दो हज़ार उन्नीस का है, तो दो हज़ार बाईस के आंकड़े अपडेट हुए होंगे। तो ये रहा मैप SAARC नेशन का और ये है SAARC का लोगो। मैप में आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे Afghanistan, यहाँ पे भारत, भारत और Afghanistan के बीच में भारत का बेटा Pakistan, यहाँ पे Bangladesh, यहाँ पे Sri Lanka, यहाँ पे Bhutan, Nepal, ये कंट्रीज यहाँ पे शामिल है। और ये और एक कंट्री है जो आप यहाँ पे भूल सकते हो, जो है Maldives. बहुत छोटी सी कंट्री है, भारत के साउथ साइड पे Maldives, इसे भी मत भूलिए। तो SAARC नेशंस को समझने के लिए ये मैप आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस मैप को ध्यान में रखिए। तो SAARC बनाया क्यों गया था? तो SAARC बनाया गया था to improve the quality of life. तो जैसे आपको पता है जो south asian countries है तो उन सारे में जो सिटीजन्स की लाइफ है उसकी क्वालिटी बहुत ही पुअर मानी जाती है। बहुत सारे जो इंडेक्सेस आते हैं जैसे कि H D I, human development index या फिर लाइफ एक्सपेक्टेंसी, बहुत सारे जो इंडेक्सेस है उसमें जो साउथ एशियन नेशंस है उसकी रैंक बहुत नीचे आती है। तो क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव करना ये SAARC का एक मेन ऑब्जेक्टिव है। सेकेंड, इकोनॉमिक असिस्टेंस। सपोज एक कंट्री इकोनॉमिकली नीचे जा रही है तो दूसरी जो बाकी की कंट्रीज है वो उसे इकोनॉमिकली असिस्ट करेगी। Welfare of South Asian region, तो जो साउथ एशियन रीजन है उसके अंदर वेलफेयर बना रहे या फिर पीसफुल माहौल बना रहे, ये SAARC का गोल है। SAARC की पार्टिसिपेंट कंट्रीज में फ्री ट्रेड हो सके अंडर साप्ता। साप्ता का फुल फॉर्म है South Asian Free Trade Area.
यहाँ पे एरिया है, एग्रीमेंट नहीं है, जो 2004 में लाया गया था और इफेक्टिव हुआ था 2006 से। पर रिसेंटली जैसा देखा जा रहा है, जो रीजनल टेंशन है, जो SAARC नेशंस है, जो हमने आठ नेशंस बोली, जो इंटरनल मैटर्स है या फिर बायलैटरल इश्यूज है, उनकी वजह से क्या हो रहा है, SAARC जो अपना ऑब्जेक्टिव है उसे अचीव नहीं कर पा रहा है। SAARC ऐसा बोल सकते हैं एक स्टैग्नेंट ग्रोथ पे, मतलब एक ही जगह पे रुका हुआ है, तो SAARC दिन ब दिन इनइफेक्टिव बनता जा रहा है, ऐसा हम कह सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है हिस्ट्री ऑफ SAARC. तो हिस्ट्री स्टार्ट होती है डिस्कशन से। तो 1947 में जब भारत और Pakistan को इंडिपेंडेंस भी नहीं मिला था, उससे पहले डिस्कशन स्टार्ट हुए थे। जो साउथ एशियन रीजन है उसमें कुछ ना कुछ अपनी कोऑपरेशनल बॉडी होनी चाहिए जो रीजनल कोऑपरेशन के लिए यूजफुल रहे। तो 1947 में डिस्कशन हुए, उसके बाद 1950s में डिस्कशन हुए, 1954 में डिस्कशन हुए, और उस डिस्कशन से इतना कुछ हुआ नहीं। तो उसके बाद लगभग दो डेकेड बाद, मतलब सेवेंटीज़ के एंड में, जो बांग्लादेशी प्रेसिडेंट थे जियाउर रहमान, उन्होंने डिस्कशन स्टार्ट किए और जो रीजनल कोऑपरेशन का मैटर है वो रेज करना स्टार्ट किया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये थे प्रेसिडेंट ऑफ Bangladesh जियाउर रहमान, जो 1977 से 81 तक प्रेसिडेंट थे Bangladesh के। तो उन्होंने मैटर रेज करना स्टार्ट किया। इनिशियली बस सात इनर सात कंट्रीज थी। इनर सात कंट्रीज इसलिए बोल रहा हूँ, जो south asian countries है, south asian countries, उसमें इनर सात कंट्रीज कहा जाता है जब हम Afghanistan को उससे एक्सक्लूड करते हैं, मतलब बची हुई जो सात कंट्रीज है प्लस एक Afghanistan, इससे हमारा बनता है SAARC. पर पहले Afghanistan नहीं था, इसलिए उसे बस इनर सात कंट्रीज बोलते थे, इनर सेवन कंट्रीज जो SAARC का पार्ट थी। उसके बाद India और Pakistan स्केप्टिकल होने लगे, मतलब ये जब डिस्कशन चल रहे थे तब भारत और Pakistan डाउटफुल थे। भारत को लग रहा था कि ये जो बाकी साइड वाली अपनी छोटी छोटी कंट्रीज है वो एक साथ आके भारत को अपोज भी कर सकती है on bilateral issues on the international forums. तो वैसे भी हमें पता है India और Pakistan के पहले से ही बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहे हैं, तो भारत को ऐसा लगा कि उस वक्त जो साइड वाली छोटी छोटी कंट्रीज है, Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, Pakistan, ये सारी मिलके भारत को अपोज कर सकती है on international platforms regarding the border issues या फिर बायलैटरल इश्यूज। तो India जो बायलैटरल इश्यूज है उसे इंटरनेशनल बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती, इसलिए वो बायलैटरली सॉल्व करने की कोशिश करता है। तो India को उस टाइम ऐसा लगा कि SAARC से ऐसा हो सकता है कि India को ही अपोज कर सकती है ये छोटी छोटी कंट्रीज मिलके। और Pakistan तो अलग ही दुनिया में था, Pakistan को ऐसा लगा ये India की चाल है, तो ये जो बाकी सारी कंट्रीज है वो मिलके Pakistan को अपोज कर सकती है और India अपना जो ट्रेड है, मतलब India के जो प्रोडक्ट्स है वो सारे रीजन में फैलाने की कोशिश कर रहा है, इसलिए ये एक India की चाल है। इसलिए Pakistan भी हेजिटेट हो रहा था पार्टिसिपेट करने के लिए। पर कुछ डिस्कशंस के बाद दोनों भी कंट्रीज ने एग्री किया और SAARC में पार्टिसिपेट किया। 1985 में, 1985 में SAARC का पहला समिट हुआ, कहा ढाका में। और उन्नीस सौ सतासी में, मतलब पहले समिट के दो साल बाद 1986 में काठमांडू Nepal, जो काठमांडू आपको पता होगा Nepal की कैपिटल है, वहाँ पे सेक्रेटेरिएट ऑफिस स्टार्ट हुआ 1987 में। तो आपको ये दो चीज़ें याद रखनी है, एक ढाका, ढाका में हुई उसकी फर्स्ट समिट और काठमांडू में है उसका सेक्रेटेरिएट या फिर हेडक्वार्टर्स। नेक्स्ट 2007 में Afghanistan पार्ट बना SAARC का। Afghanistan ने 2005 से ही रिक्वेस्ट करना स्टार्ट किया था कि उसे भी SAARC में लिया जाए। तो Afghanistan को स्टार्टिंग में SAARC कंट्रीज लेने के लिए इनकार कर रही थी, क्योंकि Afghanistan मानी जाती है एक सेंट्रल एशियन कंट्री। पर अगर ठीक से देखा जाए तो Afghanistan को ना सेंट्रल एशियन माना जाता है, ना उसे मिडल ईस्टर्न कंट्री माना जाता है, या फिर उसे साउथ एशियन कंट्री भी नहीं माना जाता। पर फिर भी कुछ डिस्कशंस के बाद Afghanistan को पार्ट बनाया गया SAARC का। तो यहाँ पे जैसे आप इमेज में देख सकते हो, ये है SAARC का सेक्रेटेरिएट जो है Nepal काठमांडू में। और यहाँ पे आप देख सकते हो SAARC का पहला समिट हुआ था ढाका, और उसके होस्ट लीडर थे अताउर रहमान खान जो प्रेसिडेंट थे, क्योंकि उनके जो जियाउर रहमान थे उनका असैसिनेशन हुआ था 81 में। तो सेकंड जो होस्ट हुआ था India में बेंगलुरु में, जिसके होस्ट लीडर थे राजीव गांधी, हमारे उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर। ये सारा जो चार्ट है आप देख सकते हो, या फिर समझने के लिए इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। पर जो रिसेंटली हुई थी nineteen summit, nineteen SAARC summit, वो होने वाली थी Pakistan में इस्लामाबाद में, पर वो कैंसिल हो गई। पर ये 19 समिट कैंसिल क्यों हुई थी? तो जैसे हमें पता है 2016 में ये समिट होने वाली थी इस्लामाबाद में Pakistan के, पर उसी वक्त एक टेररिस्ट हमला हुआ हमारे उरी कैंप पे, जो किया था पाकिस्तानी बैक टेररिस्ट ने। तो उस वजह से भारत, Bangladesh, Bhutan और Afghanistan, इन कंट्रीज ने उसे बॉयकॉट कर लिया, वहां पे ना जाने का डिसीजन लिया। इसलिए ये जो पूरा जो पूरा जो समिट होने वाला था, इन चार कंट्रीज ने बॉयकॉट करने की वजह से हो गया कैंसिल। और हिस्ट्री में ऐसा पहले ही बार हुआ था, जो SAARC का समिट था वो चार कंट्रीज ने मिलके बॉयकॉट किया था। तो जैसे हमें पता है कि उरी हमला एक बहुत बड़े स्केल पे टेररिस्ट अटैक हुआ था और उसे पूरे दुनिया ने कंडेम किया था। तो रिसेंटली आपने न्यूज में देखा होगा, ये उनके फॉरेन मिनिस्टर है Pakistan के, वो India को कह रहे हैं कि आप SAARC के जो समिट है, SAARC का समिट है जो Pakistan में होने वाला है, उसे अटेंड कीजिए। और ये बोल रहे हैं यहाँ पे कि भारत नहीं आना चाह रहा है उनके समिट के लिए, भारत अपने जिद पे अड़ा है कि वो नहीं आएगा। अरे भाई, अगर तुम लोग पीछे से छुप के हमला करोगे तो क्यों आएंगे हम तुम्हारे यहाँ? और ये पूरे दुनिया को ऐसे दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि भारत नहीं आ रहा है, भारत नहीं मान रहा है, हटाओ इसको। तो SAARC जो है वो अवार्ड्स भी कंडक्ट करता है, क्योंकि जो पूरी जो कम्युनिटी है SAARC कम्युनिटी, उसमें भी एक इंस्पिरेशन या फिर मोटिवेशन का पार्ट रहे, इसलिए अवार्ड भी दिया जाता है लोगों को। तो यहाँ पे मेनली तीन अवार्ड्स है। एक फर्स्ट मेन अवार्ड है SAARC award, second SAARC literary award, मतलब जो कोई भी राइटर्स या फिर लेखक है उनके लिए ये अवार्ड दिया जाता है स्पेशली। और भारत के बहुत सारे लोगों को भी यहाँ पे आप इमेज में भी देख सकते हो, इन लोगों को SAARC के अवार्ड्स मिले गए। और SAARC यूथ अवार्ड भी होता है जो स्पेशली यूथ को दिया जाता है। तो यही था SAARC के बारे में। हमने यहाँ पे देखा क्या है SAARC, उसके एम्स क्या है, पर्पस क्या है, उसकी हिस्ट्री किस तरह से थी। तो अगर हिस्ट्री को आप, आपने ठीक से देखा तो बहुत ही इंटरेस्टिंग हिस्ट्री थी SAARC की। और नाउअडेज SAARC कमजोर पड़ता जा रहा है, मतलब SAARC का जो रिलेवेंस है वो कम होता जा रहा है। उल्टा ऐसा होना चाहिए, जो SAARC है, साउथ एशियन जो नेशंस है, उनकी एक अच्छी कोऑपरेशन होनी चाहिए, पर यहाँ पे उल्टा हो रहा है, SAARC कमजोर पड़ता जा रहा है, क्योंकि जो कंट्रीज है, जैसे कि सपोज India Pakistan का बॉर्डर डिस्प्यूट है, बीच में India Nepal का बॉर्डर डिस्प्यूट स्टार्ट हुआ था, Sri Lanka अपनी जो इकोनॉमी है उसे डुबा रहा है, Afghanistan में तालिबान का इशू है। तो मतलब बहुत सारे इश्यूज की वजह से जो SAARC है वो अपना काम कर नहीं पा रहा है। और समिट भी आपको ध्यान में रखने, सारे समिट ध्यान में रखे तो अच्छा ही है, पर नाइनटीन्थ वाला जो है जो कैंसिल हुआ था रिसेंटली उसके ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना है। नेक्स्ट SAARC के अवार्ड्स हमने देखे कि तीन मेनली अवार्ड्स है, मेन एक SAARC award, second literary award और थर्ड थर्ड यूथ अवार्ड। और हम लोग जो रीजनल कोऑपरेशन है, मतलब साउथ एशियन जो कंट्रीज है उसके रीजनल कोऑपरेशन के लिए क्या कर सकते हैं, ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं पढ़ना चाहूँगा आपके कमेंट्स। तो यही था SAARC के बारे में, SAARC की पूरी डिटेल्स आपको मैंने आसान भाषा में समझाने की कोशिश की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।